Hello everyone, welcome to Pick up Maths. Myself Arushi Chatnani. इस वीडियो में हम cube and cube roots chapter, जो कि क्लास 8 का चैप्टर नंबर 7 समझ रहे हैं, और इस वीडियो में हम चेक करेंगे कि गिवन नंबर जो है वो एक perfect cube number है या नहीं है, और अगर नहीं है तो उसे कैसे perfect cube number बनाया जा सकता है। यहाँ पे दो प्रोसेस दिए गए हैं, बाय Multiplying एंड Dividing. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला एक कोई भी नंबर दीजिए मुझे जिसे हम चेक करेंगे परफेक्ट क्यूब है कि नहीं। चलिए ठीक है, 729 ले लेते हैं एक एग्जाम्पल। अगर 729 को चेक करना है कि ये परफेक्ट क्यूब है कि नहीं, तो सबसे पहला स्टेप होगा कि हमें इसके प्राइम फैक्टर्स निकालने होंगे। तो prime factors by prime factorization method निकालिए। पहला जो लास्ट डिजिट जो है यहाँ पे 9 है, that means even नहीं है, तो ये 2 से तो डिवाइड होगा नहीं। अब 3 के लिए क्या करना है, इसको चेक कीजिए। 9 + 2 is 11, 11 + 7 is 18, that means ये 3 से डिवाइड हो सकता है। तो चलिए 3 से डिवाइड कीजिए। 3 2 4 3, 3 81, 3 27, 3 9, 3 3 and 3 1। सारे फैक्टर्स निकाल लिया। अब क्या करना है, 729 के सामने पहले फैक्टर्स को अरेंज कर देते हैं। 1 2 3 4 5 6। चलिए आप लोग जैसे असेंबली में खड़े होते हैं इसे भी खड़ा कीजिए। यहाँ पे मैंने कर दिया इसे अरेंज, 1 2 3 4 5 6। अब स्टूडेंट्स, क्या आप लोग को अकेले रहना पसंद है? नहीं ना। आप चाहते हैं कि आप अपने फ्रेंड्स के साथ ग्रुप में रहें, तो यहाँ भी यही करना है। आपको क्या करना है, 3 के ग्रुप्स फॉर्म करने हैं, 3 3 का जो है आपको ग्रुप्स फॉर्म करना है। यहाँ पे ट्रिपलेट फाइंड करना है। तो आप क्या करेंगे, पहले इन 3 को एक बेंच में बैठा देते हैं, ठीक है। आप क्या करते हैं, इन 3 को भी नेक्स्ट बेंच में बैठाइए। बैठा दिया, कोई बच्चा बचा तो नहीं ना, यहाँ पे कोई 3 बचा नहीं है। That means कि एक परफेक्ट क्यूब नंबर है। अगर ट्रिपलेट में ट्रिपलेट फॉर्म करते समय कोई भी नंबर ग्रुप में नहीं आ पा रहा है, that means वो परफेक्ट क्यूब नंबर नहीं होगा। यहाँ पे ये 3 भी 3 के ग्रुप में है, ये 3 भी 3 के ग्रुप में है, तो that means 729 is a perfect cube number. तो आप लिख सकते हैं yes, 729 is a perfect cube number. Okay, अब कुछ देख लेते हैं कि कोई परफेक्ट क्यूब नहीं है तो क्या करना चाहिए। तो चलिए मैं उसके लिए एक एग्जांपल ले लेती हूँ, 675। तो 675 के पहले निकालने होंगे मुझे फैक्टर्स। तो factors by prime factorization method निकाल लेती हूँ।
लास्ट डिजिट देखिए आपका क्या है, यहाँ पे 5 है, तो ऑब्वियसली ये 5 से ही डिवाइड होगा। करिए 5 से divide, 5 ones, 5 threes and 5, 5 twos and 7। अब जो लास्ट डिजिट 5 नहीं है, 27 है, तो आपको तो पता है कि 3 की टेबल में आता है, तो 3 से डिवाइड कीजिए, 3 9s, 3 3s, 3 1। तो स्टूडेंट यहाँ पे जितने भी फैक्टर्स हैं उसे अरेंज कर लीजिए पहले, 5 into 5 into 3 into 3 into 3। अब क्या करना है आपको, इनको 3 3 के ग्रुप में सेट करना है। देखिए 5 के तो 2 ही हैं, 5 का एक जो है वो हो गया है एब्सेंट, एक 5 यहाँ पे हो गया एब्सेंट, यानी कि एक 5 जो है वो है कम, और ये 3 3 तो 3 बार है, तो ये मतलब कि जो 675 है एक परफेक्ट क्यूब नंबर नहीं है, क्योंकि 5 का ट्रिपलेट फॉर्म नहीं हो रहा है। अब इसे अगर मुझे ट्रिपलेट बनाना है 5 को, तो मुझे एक 5 और जो चाहिए होगा, तो मैं क्या करूँगी, एक 5 से इसको मल्टीप्लाई करूँगी। तो मैं अगर इस नंबर्स को 5 से मल्टीप्लाई करूँगी, that means मैं 675 से भी 5 को मल्टीप्लाई करूँगी। तो यही एक 5 जो है आपका स्मॉलेस्ट नंबर है, स्मॉलेस्ट प्राइम फैक्टर है, जिससे आपको 675 को मल्टीप्लाई करना होगा to make it a perfect cube. तो मल्टीप्लाई कीजिए, 5 multiply 5 is 25, 5 twos, 5 7 35 plus 2 37, sorry 5 multiply 7 is 35 plus 2 37, यहाँ 3 बचा, 5 multiply 6 is 30, 30 plus 3 33। तो ये आपका एक परफेक्ट क्यूब नंबर बन गया। तो आपने देखा कि जब अगर ट्रिपलेट में नहीं है तो मल्टीप्लाई करके इस नंबर को कैसे परफेक्ट क्यूब बनाया जा सकता है। नेक्स्ट स्टेप में हम देखेंगे बाय Dividing. तो इसके लिए हम कोई दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं। Suppose I am taking an example, suppose I am taking 128, okay, 128 ले लेते हैं। तो फिर वही फैक्टर्स निकालना होगा इसके, 128। तो इसके फैक्टर्स निकालिए, ये हो जाएगा 2 64 times 2 32, 2 16, 2 8, 2 4, 2 2। तो अब क्या है, फिर इसे अरेंज कर लीजिए। यहाँ पे लिखना होगा आपको 1 2 3 4 5 6 7 है, तो 1 2 3 4 5 6 एंड 7। अब इसे फिर ग्रुप ग्रुप में फॉर्म कीजिए, ये 3 टूज हो गए, यहाँ पे भी 3 टाइम्स हो गए, लेकिन ये 2 देखिए ये पेयर में नहीं बन पा रहा है, तो ये 2 मतलब कि एक्स्ट्रा है। डिवाइड में आपको क्या करना है, जो एक्स्ट्रा होगा उसी को आप डिवाइड कर लेंगे। तो 128 डिवाइड बाय 2, 2 is the smallest number by which 128 should be divided to make it a perfect cube. तो 2 से डिवाइड कीजिए इसे, ये आंसर आ जाएगा 64। तो 64 is a perfect cube number. ये आप जितना भी अब तक हमने कॉन्सेप्ट समझा इसके बेस में एक्सरसाइज 7.1 है जो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे स्टूडेंट्स। लेकिन अभी कुछ बाकी है आपका होमवर्क। आपने लास्ट वीडियो में मैंने आपको होमवर्क दिया था, आपने किया है? मेरे करने से पहले आप बताइए होमवर्क क्या था। यस, होमवर्क था 1 से 100 तक कितने क्यूब नंबर आते हैं। अगर आपने होमवर्क किया है तो जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में लिखना स्टार्ट कीजिए कितने क्यूब नंबर आते हैं। यस यस यस, सही सही सही, 4 आते हैं। कैसे आते हैं? 1 cube is 1, 2 cube is 8, 3 cube is 27 and 4 cube is 64, 5 cube is 125। 125 100 से ज़्यादा हो गया तो आपका यहीं तक आ रहे हैं 100 तक के cube numbers 1, 8, 27 and 64, यानी 1 2 3 4, ये 4 नंबर ही परफेक्ट क्यूब नंबर हैं जो कि 1 से 100 तक के बीच में लाई करते हैं। तो आपका आंसर है 4। आपने कमेंट बॉक्स में लिख लिया है, मैं चेक करूंगी। आप इसको करिए, ये क्वेश्चंस कीजिए, ये प्रैक्टिस कीजिए और आइए मेरे साथ नेक्स्ट वीडियो में 7.1 एक्सरसाइज सॉल्व करने के लिए। Till then students, be safe and good bye.